सब्सक्राइब किजία Byanking Guruji चैनल को और बेल ऐकन दबाईए latest informative वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हललो गूद मॉर्निंग नमस्कार Byanking Guruji चैनल के एक और fresh informative वीडियो में मैं स्वापनिल आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं अगर आप Visa, Mastercard और American Express के debit card भारतिय रिजर्व बैंक आफ इंडिया के गाइडलाइन्स के अंतरगर ग्लोबल पेमेंट कमपनी, वीजा, मास्टर कार्ड और अमेरिकन एक्सप्रेस अब अपने सर्वर्स इंडिया में सेटप करने जा रहे हैं जिससे की इंडियन कार्ड हूलर्स का डेटा जो है वो इंडिया में सुरक्षित रहेगा साथ ही इन कमपनीयों को भारत में होने वाले इंकम के उपर 15 फीसदी टैक्स भी पे करना होगा एक स्थाई कमपनी का दरजा प्राप्तन होनी की वज़े से इन सारी कमपनी उसको अब तक भारत में टैक्स पेमेंट के लिए छूट दी जाती थी क्योंकि ये सारी कमपनिया भारत में सिंगापूर आफिस से ऑपरेट की जाती थी जब की इनका डेटा अमेरिका और आयरलेंड में स्टोर किया जाता था टैक्स एक्सपर्ट दिलीप लखानी जी का ये मानना है कि विभिन देशों के साथ किये गए समझोते को मद्दे नजर रखती हुए जिस सर्वर पर डेटा या सॉफ्वर स्टोर किया जाता है और जिसके जिरिये इस डेली रूटीन को मॉनिटर किया जाता है उस server को एक ही जगा पे रखना अनिवारी है और जिस जगा पर वो server रखा जाता है उसे business place या फिर commercial place कहते हैं फिर चाहे वो server range basis पे लिया हो या फिर ownership पे लिया हो और जब उस जगा को commercial place या फिर business place कहा जाता है तो वहाँ पर उस company को tax pay करना अनिवारी है भारत में स्थापित कंपणियों से corporate profit के उपर 30% टैक्स वसूल आ जाता है हाला कि global payment company, mastercard, visa और American Express से सिर्फ 15% टैक्स वसूल आ जाएगा ऐसा इसलिए क्योंकि भारत का Singapore और अन्य देशों के साथ tax payment के उपर समझोता हुआ है और ये company अभी Singapore से operate होती है अब इन सब के बीच ऐसी खबर भी एक निकल के आ रही है कि इन companies को जो 15% टैक्स पेमेंट करना है उसका बोज ये companies card holders के उपर डाल सकती है मतलब इन companies के debit card, credit card holder से ये fees वसूली जाएगी जिससे वो tax payment कर पाए Reserve Bank of India ने सारी companies को अप्रिल 2018 में फर्मान दिया था कि 15 October 2018 तक Visa, Mastercard और American Express ये तीनों company भारत में data सुरक्षित करने का इंतजाम कर ले मगर तेह तारीक से पहले इन में से कोई भी companies अपना वादा पुरा नहीं कर पाए Advisory firm MGP के partner Mr. Jitendra Bhandari ji ने बताया कि भारत में server लगाने से इन सारे payment companies के tax payment में बढ़ोतरी होगी इससे बचने के लिए कई सारी company या special purpose vehicle बना सकती है या किसी ऐसे Indian company के server का इस्तेमाल कर सकती है जो एक अलग industry से belong करता हो या फिर वो company किसी financial institution से ना जूड़ी हो और इन companies का server use करने के बदले में ये payment companies tax pay करने के बजाए उन Indian companies को rent दे कर कम खर्चे में जादा मुनाफ़ा करने की कोशिश कर सकती है मगर भंडारी जी का ये मानना है कि कुछ भी हो जाए पर निश्चित तोर पर tax की देनकारी इन payment companies को देनी ही होगी अब तक तो इस बारे में mastercard के तरफ से कोई जवाब नहीं मिल पाया है दोस्तों के साथ WhatsApp, Twitter, Facebook जहां पर भी आप चाहिए इस वीडियो को शेर कर सकते हैं अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दियो इस सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा क्योंकि मैं हर अफते ऐसे ही नएने और इंफर्मिटिव वीडियो आपके लिए लिकर आता रहता हूँ तब तक के लिए जैहिन वन्दे मात्र